स्वागत है दोस्तों आप सबका मेरे चैनल Shahid Azmi Live पर। बिलाखिर भारत ने खिताबी जीत हासिल कर ली। जी हां, अंडर 19 महिला विश्व कप का टाइटल भारतीय लड़कियों ने जीत लिया। इंग्लैंड को सात विकेट से शिकस्त देते हुए दक्षिण अफ्रीका में खेले गए पहले एडिशन को अपने नाम कर लिया है। साल की शुरुआत बेहद शानदार रही, यानी जैसे ही जनवरी का महीना शुरू होता है, वर्ल्ड कप शुरू होता है, यहाँ पर भारतीय लड़कियों ने शानदार प्रदर्शन करते हुए टाइटल को अपने नाम कर लिया। यानी आने वाले जो अगले महीने में महिलाओं का वर्ल्ड कप सीनियर होने वाला, वहां पर उन लड़कियों का यकीनी तौर पर हौसला बढ़ा हुआ होगा। इसके बाद पुरुषों को वर्ल्ड कप इस साल होने वाले, यानी शुरुआत शानदार भारतीय क्रिकेट नजरिए से हो गई है। इस खिताबी मैच की बात करें तो टॉस भारतीय टीम ने जीता, पहले फील्डिंग करने का फैसला किया। इंग्लैंड को पहले बल्लेबाजी के लिए आमंत्रित किया। इंग्लैंड की पूरी टीम मात्र अड़सठ रन बनाकर सत्रह दशमलव एक ओवर में आउट हुई थी। इंग्लैंड की तरफ से चार ही खिलाड़ी ऐसी होती जो दहाई का आंकड़ा पार कर पाती, उसके अलावा कोई भी इंग्लैंड का खिलाड़ी, कोई भी इंग्लैंड का बल्लेबाज दहाई या उससे ऊपर नहीं पहुंच पाता। वो कौन से खिलाड़ी इंग्लैंड के जो दहाई तक पहुंचे, उनमें सबसे ज्यादा 19 रन बनाने वाले खिलाड़ी थी रैना मैकडोनाल्ड, उन्होंने 19 रन बनाए, जबकि 11-11 रन दो खिलाड़ियों ने बनाए, वो हैं अलेक्सा और सोफिया, जिन्होंने इन दोनों खिलाड़ियों ने 11-11 रन बनाए, जबकि एक खिलाड़ी है नियम हालैंड जिन्होंने 10 रन बनाए थे। इनके अलावा कोई भी खिलाड़ी भारतीय गेंदबाजों के सामने टिक नहीं पाया। खासतौर से भारतीय गेंदबाजों की बात करूं, तितास साधु की बात करूंगा, जिन्होंने मात्र छह रन देते हुए चार ओवर में छह रन खर्च करते हुए दो खिलाड़ियों को आउट किया। इसके अलावा दो दो ही विकेट मिला था यहां पर, उस खिलाड़ी को भी मिला था जिसके बारे में बता दूं, पारसी चोपड़ा के बारे में बताऊं, जिन्होंने इस पूरे टूर्नामेंट में छह मैचों में ग्यारह विकेट हासिल किए, उन्होंने इस मुकाबले में भी दो विकेट हासिल किया, यानी खिताबी मैच में दो विकेट हासिल किया। दो ही विकेट यहां पर अर्चना देवी को मिला, यानी अर्चना देवी की बात करें, पार्श्व की पार्श्वी की बात करें, इसके अलावा बात करें तितास की, इन तीन खिलाड़ियों ने दो दो विकेट हासिल किया और इंग्लैंड की जो जिस तरह से बल्लेबाजी थी उसकी पूरी कमर तोड़ दी और पूरी टीम मात्र जैसा मैंने बता दिया अड़सठ रन बनाकर आउट हुआ थी। इंग्लैंड की शुरुआत ही बेहद खराब होती, पहला विकेट पहले ही यानी एक रन पर पहला विकेट गिर जाता, उसके बाद थोड़ा सा टीम संभलने की कोशिश करती है, लेकिन जैसे ही पंद्रह रन पर स्कोर पहुंचता दो विकेट आउट हुआ था, यानी इसके बाद जब सोलह पर पहुंचता तीसरा विकेट गिर जाता और जब बाईस रन पर स्कोर पहुंचता तो यहां पर चार खिलाड़ी आउट होते हैं और उनतालीस पर पांच विकेट, यानी उनतालीस तक जाते जाते आधी टीम आउट होती है। उसके बाद से पूरी तरह से टीम धराशायी हो जाती, भारतीय गेंदबाजों का सामना नहीं कर पाती और पूरी टीम जैसा हमने बताया अड़सठ रन पर आउट हो जाती। भारत को उनहत्तर रन का टारगेट मिलता, लक्ष्य मिलता। भारत की शुरुआत कुछ सधी हुई होती लेकिन एक लंबी साझेदारी नहीं हो पाती। सोलह रन बनते हैं, भारत का पहला विकेट आउट हुआ था। वो खिलाड़ी कौन आउट होती? श्वेता सहरावत आउट हुआ थी, मात्र पांच रन बनाकर छह गेंदों का सामना करते हुए आउट हुआ थी। लेकिन दूसरे एंड पर शेफाली वर्मा जमकर बल्लेबाजी कर रही थी, एक छक्का एक चौका लगाकर स्कोर आगे बढ़ा रही थी, लेकिन वो भी कुछ ज्यादा देर तक नहीं टिक पाई और बीस रन जैसे ही टीम का स्कोर पहुंचता उनका भी विकेट गिर जाता, यानी पंद्रह रन बनाकर शेफाली वर्मा आउट होती है। लेकिन उसके बाद से एक बेहतरीन छियालीस रन की साझेदारी होती भारत की तरफ से। तिरशा ने जिस तरह से बल्लेबाजी की, उसके अलावा बात करें सौम्या ने जिस तरह बल्लेबाजी की, यानी तिरसा और सौम्या के दरमियान एक शानदार छियालीस रन की साझेदारी होती है और स्कोर जब छियासठ रन पर पहुंचता है वहां पर आउट हो आती है या तिरशा आउट हो आती है, यानी जब भारत बिल्कुल जीत के करीब था, यानी होठों के पास प्याला आ गया था, वहां पर आउट भारत का तीसरा विकेट जरूर गिरता है, लेकिन उसके बाद से कोई नुकसान नहीं होता और भारत आसानी से चौदह ओवर में, यानी छह ओवर पहले ही चौदह ओवर में उनहत्तर रन बनाकर खिताबी मुकाबला अपने नाम कर लिया। पूरे टूर्नामेंट में भारत के सफर की बात करें, भारत ने पूरे टूर्नामेंट में शानदार प्रदर्शन किया। मात्र एक मुकाबला ऑस्ट्रेलिया से भारतीय लड़कियों ने हारा यानी शिकस्त उन्हें मिली, बाकी किसी भी मैच में उसे हार नहीं मिली। भारत के सफर की बात करें तो भारत ने जिस तरह से श्रीलंका को सात विकेट से शिकस्त दी, उसके बाद स्कॉटलैंड को तिरासी रन से हराया था, आगे बढ़ती टीम यूएई को एक सौ बाईस रन से हराया था, जबकि दक्षिण अफ्रीका को भी सात रन विकेट से हराकर सेमीफाइनल मुकाबले में जब पहुंचती है टीम तो सेमीफाइनल मैच में न्यूजीलैंड सामने होती है और न्यूजीलैंड को आसानी से आठ विकेट से शिकस्त देते हुए खिताबी मैच में पहुंचती है। उससे पहले भारत को ऑस्ट्रेलिया से सात विकेट से शिकस्त का सामना जरूर करना पड़ता है, लेकिन जिस तरह से पूरे टूर्नामेंट में भारतीय लड़कियों का सफर रहा वो सराहनीय और शानदार रहा और खिताबी मुकाबले में जीत हासिल की। टूर्नामेंट में जिस तरह से खिलाड़ियों ने प्रदर्शन किया, खासतौर से बात करें, मैंने जैसे शुरू में बताया था पार्श्वी के बारे में बताया था, जिन्होंने ग्यारह विकेट लिए, भारत की तरफ से सबसे कामयाब एक गेंदबाजों में से कही जा सकती, उन्होंने शानदार गेंदबाजी की। इसके अलावा बल्लेबाजी की बात करें, जिस तरह भारत के बल्लेबाजों में शेफाली वर्मा ने एक सौ बहत्तर रन पूरे टूर्नामेंट में बनाए थे। वहीं बात करें दूसरे एक और बल्लेबाज की बात करूंगा, श्वेता सहरावत की बात करूंगा, जिन्होंने जो बिल्कुल तीन सौ के करीब पहुंची थी। छह मैचों में उन्होंने जिस तरह बल्लेबाजी, सात मैच उन्होंने खेले, सात मैचों में दो सौ सत्तानवे रन बनाए। इस पूरे टूर्नामेंट में भारत की जीत की सूत्रधार ये कुछ खिलाड़ी रही हैं गेंदबाजों और बल्लेबाजों में। अब प्लेयर ऑफ the match की बात कर लेते हैं। प्लेयर ऑफ the match उसी खिलाड़ी को दिया गया जिसने छह रन खर्च करते हुए चार ओवर में दो विकेट हासिल किए थे। जी हां, मैं बात कर रहा हूं तितास की बात कर रहा हूं, जिन्हें खिताबी मैच में प्लेयर ऑफ the match का अवार्ड दिया जाता है, जबकि प्लेयर ऑफ the tournament का अवार्ड इंग्लैंड की जो टीम की कप्तान है उन्हें प्लेयर ऑफ the tournament का अवार्ड दिया जाता है। उन्होंने दो सौ तिरानवे रन बनाने के अलावा नौ विकेट हासिल किए और शानदार बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए अपनी टीम को खिताबी मैच तक लेकर आई। जी हां, मेरी बात है ग्रेस स्क्रीवेस की बात कर रहा हूं। इस, उन्होंने खिताबी मैच में जिस तरह पूरे टूर्नामेंट में जिस तरह अपनी टीम को लेकर आई हैं और जिस तरह का उनका अपना इंडिविजुअल यानी व्यक्तिगत प्रदर्शन रहा, इसकी वजह से उन्हें प्लेयर ऑफ the match का अवार्ड दिया रहा है। जी हां, ग्रेस स्क्रीवेंस ने शानदार प्रदर्शन किया, उन्हें प्लेयर ऑफ the match का अवार्ड दिया गया, जबकि player of the player of the tournament का अवार्ड दिया गया ग्रेस स्क्रीवेंस को, जबकि प्लेयर ऑफ the match का अवार्ड यहां पर दिया गया भारत की उस गेंदबाज को जिसके बारे में मैंने शुरू में बताया था, तितास साधु को, जिन्होंने इस मैच में छह रन खर्च करते हुए दो विकेट हासिल किए। दोस्तों, भारतीय टीम ने इस सोलह देशों के दक्षिण अफ्रीका में खेले गए टूर्नामेंट का खिताब अपने नाम के लिए। दोस्तों, और भी इसी तरह की लगातार आपको जानकारी देता रहूंगा। फिलहाल मुझे Shahid Azmi को यह कहते हुए अनुमति दीजिए कि हमारी बातचीत, हमारी रिपोर्ट पसंद आ रही तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।